हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल फ्रेंट्स मिसिस कोली की तरफ से प्यार भरा नमिशकार सच श्रियाकाल अदाब दोस्तो एक बर मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेश्पी की साथ आज हम बनाने वाले हैं सूजी के क्रिस्पी कुरुकरे पकोडे जी हाँ आगर आप बैठे बैठे बोर हो रहे हैं तो उठिए फटा फट बनाईए सूजी के पकोडे और सब को खिलाईए इसे बनाना भी बहुत असान है तो चलिए देखते हैं इसे किस तरह से हम अपने घर पर असानी से बना सकते हैं तो फ्रेंड सबसे पहले हमें चाहिए एक बॉल बॉल में डालेंगे हम एक कप के करीब सूजी सूजी बरीक हो या मोटी हो जो भी हो चलेगी अब हम इसमें डालेंगे दो चमच के करीब दहीं साथ में ही डाल देंगे थोड़ा सा पानी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे बेसन के पकोड़े आपने बहुत खाए होंगे लेकिन आज आप सूजी के पकोड़े बना कर खाईए तो मज़ा ही आने वाला है तो अच्छी तरह से देखिए मैंने बैटर को मिक्स कर दिया है मतलब कि सूजी को मिक्स कर दिया है दही सूजी और पानी को और अब हम डालेंगे इसमें कटा हुआ प्याज साथ में ही मैं डाल दूँगी इसमें कटी हुई शिमला मिर्च मेरे पास शिमला मिर्च पड़ी थी मैंने शिमला मिर्च डाल दी साथ में ही डाल रही हूँ कटी हुई हरी मिर्च क्योंकि सपाइस स्पाइसी कोड़े बन कर त्यार होने वाले हैं अब मैंने डाल दिया इसमें कफी सरा हरा धनिया अगर आपके पास गाजर है गाजर डाल दीजिए गोबी है गोबी डाल दीजिए तो साथ में ही डाल रही हूँ मैं साबू जीरा टेस्ट के कॉर्डिंग नमक साथ में ही डाल देते हैं लाल मिर्च क्योंकि हरी मिर्च भी इसमें मैंने डाली है को तो आप अपने आप सोचिए इतने मसाले इसमें गए हैं प्याज शिमला मिर्च हरी मिर्च और हरा धनिया तो कितने पढ़िया हमारे यह पकोड़े बनकर त्यार होंगे मिक्स करेंगे थोड़ा सा पानी और डालते हुए और इसका बैटर बनाएंगे बिल्कुल वैसा ही जैसे हम बेशन के लिए पकोड़े बनाते हैं ना बिल्कुल वैसा ही पकोड़े का बैटर हमें चाहिए फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक किया कीजिए मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट जुरू लिखकर बताईएगा कि आप अगर यह पकोड़े वगरा बनाते हैं तो आपके पकोड़े किस तरह के बनते हैं तो यह दिखिए बैटर हमारा बिल्कुल त्यार हो चुका है अब हम क्या करेंगे इसमें डालेंगे बाइंडिंग के लिए दो चमच के क्रीब चावल का आटा मैं चावल का आटा का इस्तमाल कर रही हूँ आप इसमें कॉर्ण फ्लोर भी आड़ कर सकते हैं मैदा भी आड़ कर सकते हैं तो मैं डाल रही हूँ इसमें चावल का आटा अच्छी तरह से फिर एक बार मिक्स कर लेते हैं अब इससे हम क्या करेंगे रेस्ट के लिए रख द जड़ाई का हींग का तड़का भी लगा सकते हैं तड़का लगा कर इसमें डाल दीजिए और इसके बाद इसे पकौड़े बनाईए तब यह बहुत टेस्टी बनेगा पर मैं इसमें नहीं तड़का लगा रही अब मैंने डाल दिया इसमें वन फोर्थ टीजपून के करीव बेकिंग सोडा क्योंकि हमारा जो पकॉड़े हैं काफी फ्लफी बनकर त्यार होंगे बिल्कुल अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी कुर्क्रे तो बहुत अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर दिया है सोडा डाल कर भी इसमें और मैंने गरम करने के लिए रख दिया है तो वह भी गरम हो चुका है और बैटर भी हमारा बिल्कुल त्यार है पकॉड़े बनाने के लिए तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इसे बनाना तो पहले तो मैं इसे spoon की help से ही पकोड़े बनाऊंगी बाद में हम देख लेते हैं कि हमें क्या easy रहता है spoon या हाथ से बनाना तो सबसे पहले हम friends तेल को high flame पर गरम करेंगे उसके बाद हमें इसकी flame medium कर देंगे तो medium flame पर इस देखिए इच्छी तरह से पकॉड़े फ्राई हो चुके हैं और बिल्कुल गोर्डन कलर इसके उपर आ चुका है बहुत बढ़िया खुश्बू भी आ रही है तो यह वह ले पकॉड़े तो मैं निकाल लूँगी और अब हम डालेंगे हाथ से तो हाथ से जो पकॉड़े हम डाल रहे हैं वो ज्यादा एजी रह रहे हैं तो यह देखिए कितने बढ़िया फूल कर त्यार हो रहे हैं पकॉड़े देख रहे हैं जिस तरह से कोफते हम फ्राई करते हैं बिल्कुल वैसे ही शेप आ रही है इसमे और इसे भी गूर्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे अच्छी तरह से यह देखिए बहुत यह बढ़िया कलर आ चुका है इसमें भी और फ्रेंड्स आप यकीन मानिये यह जो सूजी के पकॉड़े है ना बेसन के पकॉड़े से भी बहुत बढ़िया टेस्टी लगते हैं आप इसे इमली की चटनी के साथ खाएं टोमाटो कैचप के साथ खाएं सास के साथ खाएं हरी चटनी के साथ खाएं जिसके साथ मर्ची खाएं ये खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं तो लीजिए फ्रेंट्स सभी पकॉड़े हमारे बनकर त्यार हो चुके हैं आप देख रहे हैं कलर देख रहे हैं तो करते हैं इसकी प्लेटिंग तो लीजिए गरम, गरम, क्रिस्पी, कुरकरे पकॉड़े, सूजी के पकॉड़े बिल्कुल त्यार हैं खाने के लिए उठिए, बनाईए, फटा फट सबको खिलाईए तो मैं तो खाने वाली हूँ इसे, मेरा पूरा परिवार खाने वाला है तो यह देखिए, मैं आपको न, एक पकॉड़ा तोड़ कर भी दिखाती हूँ, यह देखिए यह देखिए, अंदर से कितना बड़िया, सॉफ्ट पकॉड़ा बनकर त्यार हुआ है, बिल्कुल जबरदस्त तो मैं तो इसे टोमाटो केचप के साथ खा रही हूँ तो आप भी बनाईए और इसे इंजोई कीजिए तो फ्रेंट्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक जरूर कीजिए फिर मिलती हूँ एक और नई वोडियो के साथ तब तक के लिए, बाई बाई